नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel home science में, जिसमें मैं आज आप सभी को पढ़ाने वाली हूँ एमए फ़र्स्ट ईयर का प्रथम प्रश्न पत्र, आहार एवं पोषण विज्ञान। जी हाँ, फूड एंड nutrition science, जिसमें से मैंने आज आप सभी को जल के बारे में समझाने का प्रयास करूँगी और मृद जल और कठोर जल में अंतर बताऊँगी। इससे पहले मैंने आप सबको पढ़ाया था कि मृद जल क्या होते हैं और कठोर जल क्या होते हैं। अब हम इनके अंतर के बारे में देख लेते हैं और अक्सर आप सबसे अंतर पूछा जाता है, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाना ज़रूरी समझा। और आप सब वीडियो को शेयर करें और जिनका first time watch time first time इस चैनल पर जुड़े हैं वो ज़रूर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे उन्हें ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें। जैसे कि देख पा रहे हैं स्क्रीन पर मृद जल और कठोर जल में अंतर। जी हाँ, फर्स्ट हमारा मृद जल है। मृद जल तो स्वाद रहित होता है, जल जो होता है स्वाद रहित होता है, किंतु कठोर जल में लवण घुले होने के कारण वह स्वादिष्ट होता है। और दूसरा हमारा मृद जल साबुन के साथ सुगमता के झाग देता है और कठोर जल में क्या होता है, साबुन के साथ स्वाद कम तथा कठिनता से झाग देता है। और तीसरा हमारा मृद जल में कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट, कार्बोनेट, सल्फेट तथा क्लोराइड का अभाव होता है। और वहीं देखा जाए तो कठोर जल में कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के सल्फेट, बाइकार्बोनेट तथा क्लोराइड घुले रहते हैं। और फोर नंबर हमारा मृद जल में कपड़े धोने में कम साबुन व्यय होता है और वहीं कठोर जल में कपड़े धोने में बहुत अधिक साबुन का खर्च होता है। और फाइव नंबर है हमारा मृद जल का प्रयोग करने से बॉयलरों में शीघ्र खराबी नहीं आती है और कठोर जल का प्रयोग करने से शीघ्र ही खराबी आ जाती है। किसमें खराबी आ जाती है? बॉयलरों में खराबी आ जाती है। और सिक्स नंबर है मृद जल में लवण अनुपस्थित होते हैं, यह पीने में लाभदायक नहीं होते हैं, लेकिन कठोर जल में लवण खनिज लवण में घुले होने के कारण यह जल पीने में लाभदायक होता है। और आगे देखते हैं, अभी तक जिन बच्चों ने वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को शेयर अवश्य कर दें। अब देखते हैं कि जल को की जो कठोरता होती है उसे दूर करने के लिए कौन-कौन से उपाय अपनाए जाते हैं। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि स्थायी कठोरता और स्थायी कठोरता और अस्थायी कठोरता के बारे में बहुत विस्तार से बताया था। इसमें भी हम लोग शॉर्ट में जान लेते हैं क्या है जल की अस्थायी कठोरता दूर करने है तो जल को उबालकर और चूना मिलाने से दूर होती है। और जल की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए हमें सोडे का प्रयोग करना पड़ता है। और क्या करना पड़ता है, रासायनिक पदार्थ डालकर जल को मृद बनाया जाता है। और रासायनिक पदार्थों में सबसे अधिक सुविधाजनक पदार्थ सोडा होता है, जिसके उपयोग से कठोरता उत्पन्न करने वाले तत्व निकल जाते हैं और सोडा रासायनिक तत्वों और स्थायी तथा अस्थायी दोनों प्रकार से कठोरता को आसानी से दूर कर देता है और जल को कोमल बना देता है। सोडे का प्रयोग करना आसान तथा सस्ता रहता है, इसलिए घरों में मृद जल को मृद करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, उत्तम माना जाता है, सोडे का प्रयोग उत्तम माना जाता है। आशा करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। जय माता रानी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता रानी।